सभी को नमस्कार, मैं डॉक्टर कैलाश मीणा स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने channel N C E R T e teaching and comics reviews में। इस चैनल के Comics रिव्यू के सेगमेंट में मैं आज लेकर के आया हूं अनबॉक्सिंग बाल चरित सीरीज़ की, Super Commando Dhruv की बाल चरित सीरीज़ की। ये एक बड़ा पार्सल मुझे प्राप्त हुआ है जो मैंने अपने पुराने अनबॉक्सिंग वीडियोज़ एंड रिव्यूज़ में मेंशन किया है कि मेरा एक काफ़ी बड़ा पार्सल अटका हुआ था, वो पार्सल मुझे प्राप्त हो चुका है। आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारे सेट हैं, MANOJ GUPTA जी के कलेक्टेड एडिशंस भी आपको दिख रहे होंगे और कुछ नोवेल्टीज़ भी थी, वो दिख नहीं रही होंगी आपको, पड़ी हैं पास में। तो इनमें से अब किस किस को अनबॉक्स किया जाएगा, तो समय के अभाव के कारण मैंने केवल उस ग्रांड अनबॉक्सिंग को किया था, महा अनबॉक्सिंग नाम से वो आपको वीडियो मिल जाएगा चैनल पर। उसमें से मैंने ये हंटर्स यानी कि बालचरित सीरीज़ का जो फर्स्ट पार्ट है और दूसरा राजनगर रक्षक सीरीज़, इन दो को चूज़ किया है अनबॉक्सिंग के लिए। अनबॉक्सिंग मतलब ये सभी Comics पॉली बैग में है और इनके साथ में कुछ नोवेल्टीज़ हैं, वो मैं एक बार शो कर दूँ थोड़ा सा फर्स्ट इंप्रेशन टाइप का, क्योंकि बाकी जो Comics आपको वहाँ दिख रही हैं I hope I think कि वो सब Comics थोड़ा टाइम पहले से मार्केट में अवेलेबल थी डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे, तो वो सभी के पास में होंगी। तो जो व्यूवर्स हैं उनको शायद इनमें इंटरेस्ट आए, क्योंकि ये लेटेस्ट सीरीज़ हैं, अभी रिलीज़ हुई हैं, तो इनके बारे में हो सकता है कोई इन्फॉर्मेशन के लिए यूज़फुल हो। तो फर्स्ट मैं बालचरित सीरीज़ को चूज़ करूँगा। इसके नेक्स्ट वीडियो में राजनगर रक्षक सीरीज़ को अनबॉक्स किया जाएगा ओनली। तो आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। पहली Comics बालचरित सीरीज़ में है हंटर्स, और बाय the way इसका डिटेल रिव्यू मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। मेरे जो शुरुआत की वीडियो थे, बहुत ही शुरुआत की वीडियो, तब मैंने बालचरित सीरीज़ का रिव्यू जैसा मुझे लगा था मैंने बनाया और वो अप टू the mark नहीं लगा मुझे, तो इसका मैं डिटेल रिव्यू लेकर के आऊँगा। और इसका कलेक्टर एडिशन भी अनाउंसड है, वो भी मैं लूँगा और फिर डिटेल कंपैरिजन और सारा कुछ होगा। फिलहाल केवल नोवेल्टीज़ दिखा दी जाए इसकी। तो हंटर्स जो कि पहला भाग है बालचरित सीरीज़ का, और इसके मैंने काफ़ी वर्जन देखे हैं, ओरिजिनल भी देखा है, प्रिंट भी देखा है। नब्बे रुपये का ये ओरिजिनल आया था और एक सौ बीस रुपये का रिप्रिंट आया था। ये रिप्रिंट है SANJAY GUPTA जी की तरफ से, प्राइस मेंशन्ड नहीं है, कोई बात नहीं। तो इसके साथ में Super Commando Dhruv का नया स्टिकर मिलता है। अब तक जो नोवेल्टीज़ हमें मिल रही हैं Raj Comics बाय SANJAY GUPTA जी की तरफ से या फिर Raj Comics बाय MANOJ GUPTA जी की तरफ से, उसमें हमें ओल्ड विंटेज आर्ट मिल रहा था। ये पहली बार अनुपम विनोद जी का आर्ट मुझे मिला है, जो मुझे सबसे काफ़ी काफ़ी ज़्यादा पसंद है। प्लस न्यू कलरिंग, मुझे न्यू कलर स्कीम ही पसंद आती है। सोडांगी का एक पुराना ट्रेडिंग कार्ड है, वो पुराना मतलब vintage trading card of course नया है। और ये हमारे पास में Comics है with original set details of course. और क्वालिटी में बिल्कुल मुझे ये पहले ऐसी लग रही है, क्योंकि ये सीरीज़ एक नई सीरीज़ कहलाएगी। Anupam Sinha जी द्वारा रचित एक नई सीरीज़ है ये Super Commando Dhruv की, जो दो हज़ार इस तरीके से दिखाता हूँ पंद्रह में इसकी शुरुआत हुई थी और अठारह में ये एंड हुई थी। एंड गेम इसका लास्ट Comics था।
और मार्वल सीरीज़ भी एंड गेम मूवी के साथ में एंड हुई है, तो ये एंड गेम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नाम बन गया था। क्वालिटी मुझे बिल्कुल फोकस करता हूँ, फोकस सही नहीं हो रहा I think. हाँ, क्वालिटी बिल्कुल वैसी ही लगी मुझे जैसी ओरिजिनल में थी। कहीं से भी मुझे क्वालिटी में लैग नहीं लगा, क्योंकि इसको अच्छे से रिप्रिंट किया गया है। और सन दो हज़ार अठारह के आते आते RAJ Comics काफ़ी अवेयर हो चुकी थी कि उनका आर्ट वर्क कितना इंपॉर्टेंट है। पुरानी जो विंटेज Comics है कई बार उनके फर्स्ट प्रिंट वगैरह नहीं मिलते हैं तो उनको स्कैन किया जाता है I think. तो इसकी तो क्वालिटी एक एग्जैक्टली वैसी है, बिल्कुल आप बता भी नहीं पाएंगे कि ये ओरिजिनल है रिप्रिंट है, अगर आपको नहीं पता हो तो। सेकेंड पार्ट हमारे हाथ में आता है फ्लैशबैक, और इनके इंडिविजुअल कलेक्टर एडिशंस भी आए थे। मैंने उनमें से केवल एक परचेज़ किया था नो मैंस लैंड का, और उसमें अनुपम जी ने बहुत अच्छा काम किया था। बताऊंगा आपको क्या काम किया था, पहले हम इसकी नोवेल्टी देख लेते हैं। फ्लैशबैक के साथ में मोगाम्बो, ये <laughs> मोगाम्बो खुश हुआ, इसे बोगेम्बो खुश हुआ था ना, वो वो भी मोगाम्बो ही होगा हो सकता, मैंने ऐसे सुना हुआ अलग। अमरीश पुरी जी का डायलॉग था मिस्टर इंडिया Comics मूवी में। और ये भी न्यू आर्ट है, हालांकि अनुपम जी का नहीं है पर बहुत अच्छा आर्ट है। क्या अनुपम जी का ये आर्ट था, कंफ्यूज हो गए मैं भी इसलिए कंफ्यूज हो गया, VINOD KUMAR जी की इंकिंग है निश्चित रूप से। तो अच्छा, अच्छे नए स्टिकर मिल रहे हैं, गुड। फ्लैशबैक बिल्कुल ओरिजिनल प्रिंट जैसे लग रहा है, क्योंकि मैंने देखे हुए हैं वो प्रिंट, बिल्कुल वैसा ही लग रहा है, कोई डिफरेंस नहीं है, वैसे ओरिजिनल ऐड है, सब कुछ वैसा ही है। तो अनुपम जी ने इंडिविजुअल कलेक्टर एडिशन में इनके वेरिएंट कवर्स बनाए, जैसे कि हंटर्स हैं, फ्लैशबैक हैं या नो मैंस लैंड है, इनके वेरिएंट कवर्स बनाए। वाह, Dhruv के स्टिकर मिल रहे हैं। SANJAY GUPTA जी Dhruv के स्टिकर काफ़ी लेकर के आ रहे हैं, जो काफ़ी पसंद आ रहे हैं। इवन जो अदर सीरीज़ हैं जो Dhruv की सीरीज़ नहीं है, जैसे कि जो मैंने लेटेस्ट who series एक अनबॉक्स करी थी, तो वो थ्रिल हॉरर सस्पेंस सीरीज़ थी, लेकिन उसके साथ ही Dhruv के स्टिकर दिए गए थे, क्योंकि कमज़ोर नस पता है हमारे हम रीडर्स की, Dhruv के स्टिकर तो लेना पड़ेगा। चुम्बा का जो कि Dhruv का करेक्टर है, और इसके काफ़ी Comics के कलेक्टर एडिशन भी अभी आए हैं, आया चुम्बा और चुम्बा का चक्र भी नाम से कलेक्टर एडिशन भी आए हैं। और उसका ट्रेडिंग कार्ड है जो Anupam Sinha जी ने बनाए हैं, ये नाइनटीन ये नाइन्टीज़ का है, मतलब नाइनटीन नाइन्टी फाइव सिक्स के आसपास का ट्रेडिंग कार्ड है वो शायद। तो ये दो मिलती नोवेल्टीज़, बहुत ही अच्छी क्वालिटी, बिल्कुल परफेक्ट है, जैसा ओरिजिनल आया था, कुछ भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, अच्छी क्वालिटी के साथ मिलेंगे ये। हाँ, तो मैं ये बता रहा था कि उन्होंने वेरिएंट कवर बनाए, तो ये ये जो पेपर बैक कवर है ये हार्ड बाउंड में, हार्ड बाउंड का एग्जांपल यहाँ पे एक रखा हुआ है, मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, बाय the way ये ट्रैप और फिर आए बाकीलाल आपने देख ली होगी, उनके भी first impression unboxing videos channel पर अवेलेबल है, देख सकते हैं आप। तो त्रिफना का कलेक्टर एडिशन है, हार्ड बाउंड ऐसा होता है, ऐसे कुछ एक्स्ट्रा पेजेस करके इस तरीके का कलेक्टर एडिशन बनाया जाता है। तो इन सब के इंडिविजुअल कलेक्टर एडिशन आए थे इस तरीके के हार्ड बाउंड के साथ में, जैसे नरक नाशक सीरीज जो लेटेस्ट आई है उस तरीके के, और प्लस उस पर वेरिएंट कवर का जैकेट कवर था। मतलब जैसे ये इसको अगर आप डबल स्प्रेड बोलेंगे, देखिए ये सिंगल कवर है अगर ये कवर पीछे तक स्प्रेड रहता है तो इसको बोलते हैं डबल स्प्रेड, तो उसको फोर टाइम स्प्रेड बोल सकते हो, क्योंकि वो कवर यहाँ से लेकर के इतना, फिर जैसे राजनगर की तबाही, प्रलय विनाश, कोराम जो कयामत वगैरह था, पूरा यहाँ तक आगे डबल फैला हुआ, फिर यहाँ से पीछे से डबल फैला हुआ, फोर स्प्रेड। और वो इस पर जैकेट कवर की तरह था। आप नरक नाशक Nagraj प्रीमियम एडिशन का अगर मेरा अनबॉक्सिंग चेक करेंगे तो उसमें आपको मिलेगा कि जैकेट कवर कैसा होता है। तो बहुत ही प्रीमियम वो निकाले थे RAJ Comics ने। नाइन्टी रुपीज़ का ये ओरिजिनल आया था नो मैंस लैंड, ये सारे के सारे नाइन्टी सिक्स पेजेस के साथ में बाय the way. केवल इसका जो लास्ट पार्ट है वो वन सिक्सटी पेजेस का है, बाकी सारे नाइन्टी सिक्स पेजेस के हैं। तो नाइन्टी रुपीज़ के निकाले थे। और पता है आपको हार्ड बाउंड की विद वो जैकेट कवर क्या प्राइस थी? One hundred and ten rupees. Can you believe, twenty rupees का डिफरेंस, जिसमें आपको हार्ड बाउंड कवर मिलता था और प्लस वो इतना सुपर स्प्रेड कवर। खैर अब तो वो संभव नहीं होगा। बालचरित इस पूरी सीरीज़ का जो कंबाइंड कलेक्टर एडिशन है वो SANJAY GUPTA जी की तरफ से टू थाउजेंड की प्राइस के साथ में अनाउंस हुआ है, और उसके साथ में कुछ कवर कार्ड वगैरह मिल रहे हैं, पर उसमें है कि नहीं मुझे नहीं पता, बट मैं चाहूँगा कि वो कवर एक्स्ट्रा जो थे वो मिले, क्योंकि अगर कोई कलेक्टर एडिशन कितना भी महंगा प्लान हो उसमें सारा वेरिएंट आना चाहिए, तभी वो एक सच्चा कलेक्टर एडिशन कहलाएगा। बालचरित बहुत खास सीरीज़ है। ग्लू वाला प्रॉब्लम परमानेंट प्रॉब्लम है, इसका कुछ भी नहीं किया जा सकता। ये देखिए पता नहीं क्या प्रॉब्लम इश्यू है इस साल, यहाँ पे ग्लू लगा हुआ है। और इस बार का ग्लू का क्या होता है, पुराने टाइम पे जो RAJ Comics थी old R C even two hundred twenty तक, फिर मैं इसे नॉलेज दिखाता हूँ फिर बताता हूँ। ये देखिए Super Commando Dhruv है, ये Anupam Sinha जी का, और PARMANU का ट्रेडिंग कार्ड है। एक स्टिकर एक ट्रेडिंग कार्ड। SANJAY GUPTA जी को बधाई कि वो इसको अभी तक मेंटेन बरकरार रखे हुए। MANOJ GUPTA जी में नोवेल्टी में काफ़ी वेरिएशन देखने को मिल रहा है। जितने भी कलेक्टर एडिशन है थोड़े थोड़े आपको दिख रहे होंगे उधर से, उन सभी में मैग्नेट स्टिकर मिला था, लेकिन अवशेष का एक लेटेस्ट प्लान किया उन्होंने मैग्नेट स्टिकर ही गायब कर दिया है, जबकि इन कलेक्टर एडिशन में मुख्य आकर्षण ही मैग्नेट स्टिकर होता था। तो उस लिहाज से अगर नोवेल्टीज़ के लिहाज से मुझे SANJAY GUPTA जी का काम काफ़ी पसंद आया, और कॉमिक की क्वालिटी के हिसाब से MANOJ GUPTA जी का काम पसंद आ रहा था। बट अब ये जो रिप्रिंट है, चाहे आप नरक नाशक सीरीज़ के रिप्रिंट्स हैं या बालचित की है, मुझे क्वालिटी में कोई कमी नज़र नहीं आई। बस कलेक्टर एडिशन में थोड़ा बाइंडिंग इशू वगैरह है वो थोड़ा बहुत है, बट दोनों ही इंप्रूवमेंट की तरफ अग्रसर हैं। और रिप्रिंट के जो रेट हैं वो भी SANJAY GUPTA जी के इतने ज़्यादा भी कॉस्टली नहीं है, ठीक ठाक है। तो फोर्थ पार्ट हमारे हाथ में आया था फिनिक्स। इन इस अनबॉक्सिंग का जो मुख्य उद्देश्य है वो केवल नोवेल्टीज़ पर ही फोकस रहेगा, क्योंकि इसका रिव्यू मैं पहले कर चुका हूँ और डिटेल रिव्यू लाऊंगा तो इस तरीके से नहीं लाऊंगा मैं, कलेक्टर एडिशन का वेट किया जाएगा, वो जब आ जाएगा तो एक अच्छे से सभी नोवेल्टीज़ को कंपेयर किया जाएगा। उसके बाद में ये देखिए सभी Dhruv के न्यू आर्ट देखने को मिल रहे हैं। हेमंत कुमार जी का आर्ट लग रहा है ये, VINOD KUMAR जी के के साथ में धनंजय का, Anupam Sinha जी द्वारा बनाया गया ट्रेडिंग कार्ड है हमारे हाथ में। फोकस कर देते हैं।
अच्छा लगता है ये। इस, इस तरह के आर्ट कार्ड हमें महाकाल Comics के समय देखने को मिलता था। और ये फिफ्थ पार्ट हमारे हाथ में आता है, dead and, ninety six ninety six pages के फाइव पार्ट है। क्वालिटी परफेक्ट है, परफेक्ट क्वालिटी, जैसी ओरिजिनल आई थी बिल्कुल वैसे ही, कुछ चेंज नहीं है, बस केवल SANJAY GUPTA जी का लोगो आ गया है यहाँ पे और पीछे प्राइस गायब हो गई है। और इसमें एक और हुआ था, मैं लास्ट बताता हूँ, फाइनल जो सिक्स पार्ट आता है वन सिक्सटी पेजेस का बाय the way, और वन सिक्सटी पेजेस के Comics काफ़ी कम आए हैं RAJ Comics में। पहला वन सिक्सटी पेजेस का Comics आया था निगेटिव्स, जो कि एक MULTISTAR था, वरना जो बड़े विषांक आते हैं वो वन ट्वेंटी एट पेजेस का आते हैं। तो ये एक शानदार Comics कहलाएगा वन सिक्सटी पेजेस का। ये विश्वनाखा का ट्रेडिंग कार्ड है, दिलीप चौबे जी का बनाया हुआ, और ये TIRANGA का कैरेक्टर है, राष्ट्रद्रोही में बना था मैंने उसको। और ये Anupam Sinha जी का द्वारा बनाया गया है चित्र, और इसकी इंकिंग JAGDISH कुमार जी ने की है, VINOD KUMAR जी का नहीं है। ये अच्छा स्टिकर दिया है। तो मैं ये बोला था प्राइस मेंशन नहीं है, और जब इसका प्री ऑर्डर लगा था तो पहले इसके प्राइस टू हंड्रेड मेंशन हुआ था। ओरिजिनली जब ये पेपर बैक एडिशन आया था वो टू फिफ्टी की प्राइस में आया था, अभी सन दो हज़ार अठारह में ही, और इसका कलेक्टर एडिशन शायद थ्री हंड्रेड के साथ पास आया और कलेक्टर का मुझे अच्छे से याद नहीं है। तो इसका प्राइस टू हंड्रेड मेंशन हुआ। तो जैसे कि हमारे फैंस की आदत है अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारने की, तो इतने सारे जब प्री ऑर्डर लग रहे थे, मैंने बोला था ना ये सभी के सभी प्री ऑर्डर का पार्ट थे, इसलिए मेरा पार्सल दो महीने से अटका हुआ था। तो इसकी मैं ग्रांड अनबॉक्सिंग या महा अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ, आप उसे चेकआउट जरूर करना। तो इसका प्री ऑर्डर लगा तो हमारे जो शुभ शुभ चिंतक हैं उन्होंने हल्ला मचाना शुरू कर दिया कि ओरिजिनली ये टू फिफ्टी का आया था, अब जो है SANJAY GUPTA की तरफ से ये टू हंड्रेड का लगा है। और उसके कुछ ही देर में, शायद आधे घंटे में या कुछ ही देर में, इसका प्राइस टू ट्वेंटी फाइव कर दिया गया था। अब आप देखिए इसमें कहाँ पे प्राइस मेंशन है। तो मैं भी उन्होंने शुरू में मन बनाया क्योंकि बहुत सारे प्री ऑर्डर लगे थे एक दिन के अंदर, इतने सारे प्री ऑर्डर लगे थे। देखिए सारी सीरीज I think वो सारे, ये राजनगर रक्षक सीरीज है, आखिरी रक्षक जो भी है, इवन ये city without a hero series है, ये सारी सीरीज एक साथ प्री ऑर्डर लगी थी। और सेम डे MANOJ GUPTA जी के वो कलेक्टर एडिशन जो आपको दिख रहे होंगे, मैं थोड़ा दिखा देता हूँ, इन सब का प्री ऑर्डर भी एक साथ लगा था। ये चार कलेक्टर एडिशन दिखा देता हूँ, और भी काफ़ी सारी चीज़ें थी। तो चार कलेक्टर एडिशन जो काफ़ी कॉस्टली थे, इनका प्री ऑर्डर एक साथ लगा था, और इसी चक्कर में मेरा ये ऑर्डर काफ़ी समय अटका। तो आप ही बताइए, हो सकता है SANJAY GUPTA जी की जो टीम थी उन्होंने सोचा होगा कि अफोर्डेबल रेट रखा जाए, तो उन्होंने पहली बार, मतलब हर चीज़ के प्राइस इंक्रीज होते हैं, पहली बार इसका प्राइस डिक्रीज़ करा था। टू फिफ्टी का ये ओरिजिनल आया था और टू हंड्रेड रखा था। पर हमारे शुभ चिंतकों को ये बात हजम नहीं हुई, बेमतलब का हल्ला मचाया फेसबुक पे, और फिर इसका प्राइस टू ट्वेंटी फाइव करके उसको मॉडिफाई किया गया प्री ऑर्डर को, तो मुझे टू ट्वेंटी फाइव वाले प्राइस में मिला है। पर आप बताइए इसमें जो प्राइस मेंशन नहीं है तो हम कैसे मान लें कि पहले गलती हुई थी? आप बताइए, आज तक जहाँ तक मुझे पता है किसी भी प्री ऑर्डर में मोस्ट ऑफ the time कोई गलती नहीं होती है प्राइस में, जो प्राइस होता है वो मेंशन होता है उसको प्री ऑर्डर करते हैं। तो जब आपको ये टू हंड्रेड के प्राइस में मिल रहा था, बाय the way बाकी काफ़ी कॉस्टली मिले हैं, शायद वन फिफ्टी फाइव या वन सिक्सटी की प्राइस है, जो ओरिजिनली नाइन्टी रुपीज़ के आए थे, बाद में वो वन ट्वेंटी के हो गए थे। तो अगर एक टू हंड्रेड का हो भी गया तो उसमें कौन सा बवाल मच गया था, पर नहीं, उसका बेमतलब हल्ला मचाया। अंत में इसका प्री ऑर्डर जो है मॉडिफाई हो गया, टू ट्वेंटी फाइव हुआ। तो पहले टू फिफ्टी का ओरिजिनल आया था टू हंड्रेड में, प्री ऑर्डर लगा, दो महीने पहले, आज से शायद तेरह जुलाई था, टू टू हंड्रेड का, उसको वो भी हजम नहीं हुआ, फिर टू ट्वेंटी फाइव किया गया एन ट्वेंटी को। और जहाँ तक इसमें प्राइस मेंशन नहीं है तो मुझे लगा कि इनके बवाल को देखते हुए उनको लग रहा होगा कि हाँ भाई कुछ ज़्यादा सस्ती लग रही है तो क्यों ना इसे बढ़ा दिया जाए। तो इसी इन्हीं बातों के साथ में मैं नोवेल्टी के साथ में इस अनबॉक्सिंग को एंड करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जिसमें मैं राजनगर रक्षक सीरीज, जिसमें भी सिक्स पार्ट है, उसको भी विद नोवेल्टी अनबॉक्स करूँगा। अंत तक बनाने के लिए सभी का धन्यवाद।